हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे एक ऐसे शानदार कंपनी के बारे में जो इंडिया के अंदर भी और साथ ही यहाँ पर ग्लोबल लेवल पर भी बहुत ही शानदार यहाँ पर बिजनेस के अंदर कंपनी इम्प्रूवमेंट कर कर दिखा रही है। और दोस्तों यहाँ पर कंपनी तरफ से निवेशक को भी बढ़िया रिटर्न जनरेट कर कर दिए जा रहे हैं। और मैं बात कर रहा हूँ tega industries के बारे में, जो लेटेस्ट यहाँ पर इसकी लिस्टिंग हुई है और इसी के साथ लिस्टिंग के बाद में धीरे-धीरे कंपनी इम्प्रूवमेंट कर कर भी दिखा रही है। अभी ये इनिशियल स्टेज में है और इसके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल भी दिखाई देता है। तो किस तरीके से स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए, ऐसा कौन सा बिजनेस जो इसके पास है जो हर किसी निवेशक को यहाँ पर पैसा ये कंपनी कमा कर दे सकती है और कंपनी ग्लोबल लेवल पर यानी कि पूरे दुनिया में कुछ ऐसे यहाँ पर सर्विसेज और जो इसके अंडर जो काम चलते हैं उसके अंदर ये कंपनी लीडिंग परफॉर्मेंस यहाँ पर प्रेजेंट कर रही है। तो tega industries की डेफिनेटली डिटेल्स देखना, जो दोस्तों एक छुपा रुस्तम स्टॉक है जो अच्छे खासे यहाँ पर इम्प्रूवमेंट के लिए तैयार है। तो चलिए देख लेते सभी डिटेल्स। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना और कमेंट में बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में हो तो। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं tega industries का शेयर ट्रेड कर रहा है यहाँ पर नौ सौ यहाँ पर तेईस रुपये पर। और पिछले छः महीने के रिटर्न देखेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे 55% के, यानी कि अच्छे खासे रिटर्न है। और आप जैसे इसकी लिस्टिंग हुई है तब से चार्ट पैटर्न देखेंगे तो स्टॉक एक अच्छे खासे करेक्शन के बाद में देखिए कितना बड़ा रिकॉर्ड बना चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मई महीने में 2022 से लेकर अभी का जो यहाँ पर मंथ चल रहा है दोस्तों 2023 तक, आप यहाँ पर अगर इसके रिटर्न देखेंगे तो ये देखिए 116% के रिटर्न जनरेट कर कर दिए कंपनी ने। लिस्टिंग यहाँ पर हुई थी दिसंबर 2021 में tega industries की, 614 रुपये पर लिस्ट हुआ और फिर गिरकर आ गया 420 पर, और वही 420 अभी 920 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। और इसके पीछे स्ट्रॉन्ग कंपनी के अंदर के जो पॉइंट्स है वही कंपनी को दोस्तों सपोर्ट कर रहे हैं। अभी मैं आपको यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूँ tega industries के बारे में। देखिए किसी कंपनी में इतने बड़े गिरावट के बाद में यहाँ पर तेज़ी आ रही है तो उसके पीछे बहुत कुछ रीज़न है और वो कंपनी उसके लायक नज़र आती है, उतना डिजर्व ये कंपनी करती है। आप खुद देखिए, इसका रेवेन्यू अगर चेक करेंगे तो इतने बैड सिचुएशन में भी आपने तो बहुत सुना भी होगा और लोगों ने बहुत यहाँ पर चर्चा भी की कि रिसेशन आया, यहाँ पर आ रहा है और ये चीज़ें हम देख रहे, सुन रहे हैं। बहुत से कंट्री में आकर चले गया, किसकी कंट्री में आ रहा है, तो भी यहाँ पर आप देखना ये कंपनी एक अच्छे लेवल पर काम कर रही है, तो इसको फ़ायदा भी हो रहा है। इसका रेवेन्यू 36% से इम्प्रूव हुआ है, इनकम देखिए 58, मार्जिन देखना 15% से। और ऐसा नहीं कि सिर्फ अभी के रिजल्ट है दोस्तों, कंपनी हर वक्त ऐसे ही परफॉर्म करती है। अभी बात करेंगे tega industries के अंदर के बिजनेस के एडवांटेज और इसके अंदर अभी आने वाला समय भी किस तरीके से शानदार रहने वाला है, वो भी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप tega industries के बारे में थोड़ा जो इसका बिजनेस स्ट्रक्चर है उसको अंडरस्टैंडिंग करने के लिए तैयार रही है, जिससे आपको पता चले कि कंपनी में क्या फ़ायदा है। इस्टेब्लिश ये कंपनी हुई थी 1976 के अंदर। Tega industry is a leading manufacturing and distributor of specialise critical and recurring consumable product for the global mineral benefit, जो भी यहाँ पर बेनिफिकेशन जो होता है, माइनिंग जो होती है, बल्क जो भी यहाँ पर सॉलिड्स हैंडलिंग इंडस्ट्रीज होते हैं, जितनी भी माइनिंग के इंडस्ट्रीज है ना, उनके लिए ये कंपनी बहुत अच्छी है। और मैं आपको बता दूं, माइनिंग और जो भी यहाँ पर अदर जो इंडस्ट्रीज़ है उनको ये कंपनी जो सर्विस प्रोवाइड करती है उसके अंदर इसका बहुत अच्छा वेटेज दिखाई देता है। और ये भी बात आपको पता होनी चाहिए कि Tega industry are the second largest producer of the polymer base mills linear, ये जो है उसके अंदर ये लार्जेस्ट है। और मैं आपको यहाँ पर ये भी बताना चाहूँगा, इसके पास रबर से रिलेटेड, यहाँ पर अदर जो स्टील वगैरह, ऐसे सभी इंडस्ट्री जो है या जो यहाँ पर माइनिंग का काम होता है या मिनरल से रिलेटेड प्रोसेसिंग वगैरह होती है, स्किनिंग होती है, ग्रेडिंग होती है, मटेरियल हैंडलिंग काम होता है, सब कुछ ये कंपनी प्रोसेसिंग वगैरह का काम इसके अंडर होता है। अभी आप यहाँ पर देखेंगे तो इसके छः मैन्युफैक्चरिंग साइट्स है, तीन यहाँ पर आपको इंडिया के अंदर देखने को मिलेंगे, दहेज इन गुजरात एंड यहाँ पर कल्याणी इन वेस्ट बंगाल एंड दोस्तों यहाँ पर अदर देखेंगे तो साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया, ऐसे इनको जो यहाँ पर बिजनेस की जो अच्छी वैल्यू है वो कहाँ पर है वो पता है बोलकर उन्होंने देखिए अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादा माइनिंग का काम चल सकता है क्योंकि वहाँ पर मिनरल वगैरह ज़्यादा मिलते हैं और रिसर्च ज़्यादा की जाती है। तो इस तरीके से फ़ायदा उठा रहे हैं। एंड यहाँ पर इनके पास अच्छा खासा रेवेन्यू जो जनरेट होता है वो ऐसे ही अलग-अलग देशों से होता है। सत्तर देशों में ये कंपनी अपने काम करते रहती है। इसके अंदर अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पर साउथ अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं साउथ अफ्रीका अल्सो। तो ऐसा बिजनेस है देखिए कंपनी का। अभी ये कंपनी क्यों लीडिंग है और क्यों फ़ायदेमंद है वो भी आपको पता होना चाहिए। One of the world largest producer of polymer base mill liners. तो ये ज़बरदस्त चीज़ें हैं कंपनी के पास। रिसर्च, डेवलपमेंट, मैन्युफैक्चरिंग के लिए फोकस, क्वालिटी प्रोडक्ट सब कुछ इसके पास है। ग्लोबल कस्टमर बेस है और strong global manufacturing sale capabilities इसके पास है बोलकर तो ये कंपनी फ़ायदेमंद यहाँ पर साबित हो रही है। अभी यहाँ पर tega industries के बिजनेस को आप देखना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं। पहले यहाँ पर हम प्रोडक्ट के बारे में बात करें तो 55 प्रोडक्ट्स इनके पास है, सत्तर देशों में बिजनेस चलता है। कस्टमर यहाँ पर 700 से ज़्यादा है। पार्टनरशिप बहुत अच्छे से चल रहे हैं इनके और लगातार ये कंपनी डिज़ाइनिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड क्रिटिकल जो कंज्यूमेबल माइन जो भी मिनरल से प्रोसेसिंग का काम होता है, माइनिंग का काम होता है, उसमें बहुत ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करती है। आप इसके बिजनेस के बारे में पढ़ना चाहे तो बिल्कुल पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। बहुत अच्छा खासा इसका यहाँ पर बिजनेस क्वालिटी का नज़र आता है। ये देखिए माइनिंग से रिलेटेड आपको बहुत सी जो यहाँ पर क्वालिटी इस कंपनी की दिखाई देगी। अभी फंडामेंटल की बात करें तो ये कंपनी यहाँ पर वैल्यूएशन से देखिए उतनी कुछ महंगी नहीं है। छः हज़ार एक सौ इक्यावन करोड़ का इसका मार्केट कैप है और जो पी रेशियो की बात करें तो थर्टी थ्री का। Return on equity and return on capital employed देखेंगे तो ये बहुत अच्छे खासे लेवल पर ट्रेड कर रहे हैं, इसका फ़ायदा लीजिए। और देखना सबसे अच्छी बात क्या है, इस कंपनी पर यहाँ पर कोई इशू या प्रॉब्लम नहीं दिखाई देता। सिर्फ एक बात इस कंपनी के यहाँ पर बारे में आपको पता होनी चाहिए, जो शेयर होल्डिंग की है, प्रमोटर की जो शेयर होल्डिंग है वो 79% है और सेबी के रूल के हिसाब से 75 होनी चाहिए। और ये एक दिन आपको होते हुए नजर आ जाएगा। जैसे हमने अभी देखा कि देखिए clean science and technology company के अंदर उनके जो प्रमोटर की होल्डिंग 78% थी, अभी 78% थी तो उन्होंने क्या किया, ओपन मार्केट में 3% बेच दिया। सीधा यहाँ पर जो शेयर होल्डिंग थी वो कम हो गई, रूल के हिसाब से चल गए वो और बेनिफिट भी मिल गया उनको। देखिए डीआईएस ने पिछले चार क्वार्टर में धीरे धीरे tega industries में पैसा यहाँ पर लगाना स्टार्ट किया है और आप देखेंगे तो एफआईएस के पास भी अच्छा खासा स्टेक है। डीआईएस ने बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया, 12% का स्टेक है और बाकी का देखिए एफआईएस के पास और पब्लिक के पास सिर्फ 6%, यानी कंपनी में अभी बहुत बड़ा पोटेंशियल है आगे धमाके कर कर दिखाने का। तो ज़रूर आप टेगा इंडस्ट्री का फ़ायदा उठा सकते हैं। जो निवेशक यहाँ पर रिटर्न कमाना चाहेंगे वो टेगा इंडस्ट्री के ऊपर नज़र रख सकते हैं। अभी तो इसके अंदर बहुत कुछ इम्प्रूवमेंट होना बाकी है। Thank you so much.